दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप अपना बिजनेस शुरू करने की सोच रहे हैं या आपका पहले से बिजनेस है, आप उसको बढ़ाने की सोच रहे हैं और आपको loan की आवश्यकता है और आप ये सोच रहे हैं कि आपको कम से कम ब्याज पर पैसा मिले, यानी कि आपका जो इंटरेस्ट है वो बहुत कम रहे, तो आज मैं आपको एक ऐसी योजना के बारे में बताने वाला हूँ जो कि भारत सरकार की योजना है, जिसके तहत आप कम से कम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम दस लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं और बहुत ही आसान और बहुत ही कम ब्याज पर आपको loan मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जिस loan की मैं बात कर रहा हूँ उसको बोलते हैं mudra loan, यानी कि दोस्तों मुद्रा योजना है जो कि 2015 में भारत सरकार द्वारा चलाई गई थी, जहाँ पर छोटे या बड़े प्रकार के जो भी व्यापारी हैं दोस्तों वो अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं। तो अगर आप इस योजना के तहत अप्लाई करना चाहते हैं, योजना के इसी योजना के तहत loan लेने की सोच रहे हैं, तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि आपको loan कैसे मिलेगा, जो कि कम से कम पाँच हज़ार रुपये और मैक्सिमम दस लाख रुपए तक का loan ले सकते हैं। दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए 2015-16 की बात करेंगे तो इस योजना के तहत बहुत अच्छे से जो है loan लिया गया था। उसके बाद 2020-21 में दोस्तों loan कम लिया गया है क्योंकि उस समय लॉकडाउन चल रहा था। और अभी अगर मौजूदा स्थिति की बात करेंगे 2022-23 में दोस्तों तो सारे के सारे रिकॉर्ड जो है टूटने वाले हैं, क्योंकि शुरुआत में ही इस योजना के तहत लोग बहुत बड़ी मात्रा में loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं, loan ले रहे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों फिलहाल ये बताया गया है कि अभी तक इस योजना के तहत चालीस दशमलव बयासी करोड़ से ज़्यादा लोगों ने अपना काम शुरू करने के लिए loan लिया है, जो कि आठ सालों में तेईस दशमलव दो लाख करोड़ रुपए की राशि बांटी गई है। इसके तहत दोस्तों आप यहां पर देख भी सकते हो कि अगर आपको अपना बिजनेस शुरू करना है तो 10 लाख रुपए तक के loan के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ साथ सरकार ने इस योजना को जो छोटे प्रकार के व्यापारी हैं, जैसे क्या कोई ठेली वाला, रेडी वाला, सब्जी वाला, ऐसे लोगों के लिए शुरू किया था जो कि कम से कम पाँच हज़ार या दस हज़ार रुपये में अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अपने बिजनेस को थोड़ा और ऊपर बढ़ाना चाहते हैं, जो कि दस लाख रुपए तक की राशि लगाना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये योजना बहुत ही शानदार है। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों इस योजना को, मुद्रा योजना को तीन भागों में बांटा गया है, यानी कि तीन श्रेणियों में रखा गया है। सबसे पहली श्रेणी है दोस्तों शिशु, जिसमें आपको पचास हजार रुपए तक का loan मिल जाएगा। उसके बाद दूसरी कैटेगरी आती है किशोर, जहां पर आपको पचास हजार से लेकर पांच लाख रुपए तक का loan मिलता है। इसके बाद तीसरी कैटेगरी आती है जिसको बोलते हैं तरुण, जिसमें आपको पांच लाख से लेकर दस लाख रुपए तक का loan दिया जाता है। तो इसमें से आपको जो भी कैटेगरी पसंद हो, जिस कैटेगरी के तहत भी आप loan लेना चाहते हैं दोस्तों, उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। यहां पर मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, कोई भी आपसे गारंटी नहीं ली जाती है, कोई भी व्यक्ति अपने बिजनेस को शुरू कर सकता है। यहाँ पर बिना गारंटी के आपको पैसा उधार मिलता है और सिक्योरिटी के लिए भी आपसे कुछ नहीं लिया जाता, सिक्योरिटी भी जीरो होती है। इसके साथ साथ दोस्तों जब भी आप loan लेने के लिए जाएंगे तो ये loan आपको आपके नज़दीकी बैंक में सभी जगह मिल जाएगा, या किसी भी बैंक में अगर आपका बैंक अकाउंट है, बैंक खाता है, तो आप अपने बैंक में इस loan के लिए अप्लाई करेंगे। वहां पर आपको दोस्तों mudra loan योजना के तहत एक फॉर्म मिल जाएगा, उसको फिलअप करना है और जो बताए गए दस्तावेज हैं वो आपको देने हैं। यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों, सबसे पहले आप जो भी बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उसकी एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाएंगे। इस रिपोर्ट को दोस्तों आपको जो है बैंक को देना है और बैंक इसी रिपोर्ट के आधार पर ये देखेगा कि आपको कितने पैसों की आवश्यकता है, उसी आधार पर आपको loan देगा। यहाँ पर मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर हर एक बैंक का अपना अपना सिस्टम है, क्योंकि यहाँ पर जो loan मिलता है वो आपको बैंकों की तरफ से मिलता है। ऐसे में बैंक ही डिसाइड करते हैं कि आपके जो loan है दोस्तों उस पर कितना ब्याज लिया जाएगा। पर एक एवरेज है कि यहाँ पर दोस्तों लगभग 10 से लेकर 12 परसेंट का जो ब्याज है दोस्तों वो आपको देना पड़ता है, यानी कि लगभग महीने का एक परसेंट। तो ये आप मानकर चल सकते हैं दोस्तों एक परसेंट के आसपास ये ब्याज रहने वाला है। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं दोस्तों, जब भी आप अप्लाई करेंगे सबसे पहले बैंक में आप इसके लिए एक फॉर्म भरकर देना है। सबसे पहले आपको एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट देनी है, उससे संबंधित पैन कार्ड, आधार कार्ड, पहचान पत्र जैसे दस्तावेज आपको देने हैं। आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो लगाना होगा। और अगर आप पार्टनरशिप के तहत दोस्तों loan ले रहे हैं, यानी कि एक से ज़्यादा लोग मिलकर कोई पार्टनरशिप कर रहे हैं, तो उसमें आपको पार्टनरशिप डीड भी दिखानी पड़ेगी, टैक्स रजिस्ट्रेशन देना पड़ेगा, बिजनेस लाइसेंस देना पड़ेगा, इसके साथ साथ आपको जीएसटी नंबर भी देना पड़ेगा। इस योजना के तहत मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, एक तो कोई भी गारंटी आपसे नहीं ली जाती है, प्रोसेसिंग फीस बिल्कुल जीरो है। अगर आप किसी बैंक में जाएंगे किसी दूसरी कैटेगरी के तहत loan लेने के लिए तो प्रोसेसिंग फीस पर ही आपसे दस बीस हज़ार रुपये ले लिया जाता है। यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस जीरो है। भुगतान की जो अवधि है दोस्तों, ये loan पाँच साल के लिए आपको दिया जाता है, पर उसके बाद आगे बढ़ाया जा सकता है। और यहाँ पर जैसे ही आपका loan अप्रूव हो जाता है आपको एक मुद्रा कार्ड दिया जाता है, जिसका प्रयोग करके आप जो है पैसा निकाल सकते हैं।